सो, आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं उसका नाम है customer को Gmail से ऑटोमेटिकली Razorpay Invoice Send करें। ओके सो हम चाहते हैं कि Razorpay में जब भी कोई इनवॉइस पेड हो तो ऑटोमेटिकली customer को इनवॉइस की डिटेल्स ईमेल के द्वारा सेंड हो जाएं Gmail से। ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इंटीग्रेट करना होगा Razorpay को Gmail से, एक Automation सेट करना होगा। बट एक प्रॉब्लम है कि Razorpay का Gmail से कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है, ना ही कोई कनेक्शन है। That's why इस वीडियो में हम यूज़ कर रहे हैं एक थर्ड सॉफ्टवेयर का जिसका नाम है Pabbly Connect, जो कि एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जो हमें हेल्प करेगा Razorpay को Gmail से कनेक्ट करने में। ठीक है, तो हमें करना होगा एक Automation सेट। और बेस्ट पार्ट तो ये है कि इस Automation को सेट करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग का आना ज़रूरी नहीं है, एक नॉन टेक्निकल बंदा भी ये Automation आसानी से सेट कर सकता है। तो ये हम कैसे करेंगे जानने के लिए बने रहिए वीडियो में। ओके, सो सबसे पहले हम हमारे ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com, press enter. Okay, Pabbly dot com की ऑफिशियल वेबसाइट सामने आ गई है। फिर हम क्लिक करेंगे प्रोडक्ट्स पे, फिर हम क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। ओके, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने Pabbly Connect का लैंडिंग पेज आ गया है, कुछ इस तरह से दिखता है। Then अब हम क्लिक करेंगे साइन इन पर। मैं साइन इन पर क्लिक करूंगा because मेरा जो अकाउंट है वो ऑलरेडी बना हुआ है Pabbly Connect का। आपको क्लिक करना होगा साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। ओके, तो मैं क्लिक करता हूँ साइन इन पर। ओके, साइन इन पर क्लिक करने के बाद ये नीचे एक ऑप्शन है कनेक्ट का, वहाँ पे हम क्लिक करेंगे एक्सेस now के ऊपर। ओके, एक्सेस now पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने Pabbly Connect का डैशबोर्ड आ गया है। फिर हम क्लिक करेंगे राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो के ऊपर। ओके, then मैं अभी अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देता हूँ, Razorpay to Gmail. Okay, create पर क्लिक करेंगे। सो Razorpay to Gmail हो गया हमारे वर्कफ्लो का नाम। एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिसका यूज, जिस पे क्लिक करके आप यही सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं। Then अब आ जाते हैं नीचे। नीचे हमारे सामने है ट्रिगर विंडो, ओके, और ये है एक्शन विंडो। सो आप सोच रहे होंगे कि ट्रिगर विंडो क्या होता है और एक्शन विंडो क्या होता है। ट्रिगर का मतलब होता है when this happens और एक्शन का मतलब होता है do this, है ना। When this happens मतलब जब भी ऐसा हो और एक्शन मतलब do this, ऐसा कर दो। तो आ, हमारे टॉपिक के अनुसार Razorpay में जब भी कोई इनवॉइस पेड हो तो हमारा ट्रिगर हुआ इनवॉइस का पेड होना किसमें, Razorpay में। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं Razorpay. ओके, Razorpay हमने ये सिलेक्ट कर लिया। ओके, और हमारा ट्रिगर इवेंट होगा इनवॉइस का पेड होना। यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, आप अपने टॉपिक के अनुसार जो है उसको पिक कर सकते हैं। बट मेरा टॉपिक जो है वो अभी ये है कि इनवॉइस पेड हो तभी ट्रिगर काम करे, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, सो ट्रिगर हो गया हमारा कंप्लीट। अब हमारा जो एक्शन है वो हम क्या चाहते हैं कि Gmail के द्वारा customer को ईमेल सेंड हो जाए। ओके, डिटेल्स का, अपना इनवॉइस डिटेल्स का। ठीक है, तो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे Gmail. ओके, Gmail पे क्लिक कर देता हूँ, Gmail सेलेक्ट कर लिया मैंने।
ओके, और यहाँ पे एक्शन इवेंट में हमको सेलेक्ट करना होगा सेंड एन ईमेल। यहाँ पे और भी चार ऑप्शंस हैं, आप इनमें से अपने टॉपिक के अनुसार चूज़ कर सकते हैं, बट मेरा टॉपिक अभी जो है उसके अनुसार हमें सेंड एन ईमेल करना है, तो मैं उसको चूज़ कर लेता हूँ। ओके, सो अभी आपका जो है आपको समझ में आ गया होगा कि एक्शन क्या होता है और ट्रिगर क्या होता है। ओके, नाउ अब हमें Pabbly Connect ने दिया है एक वेबहुक यूआरएल और दिए हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस। ओके, हमें करना है इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो, ठीक है, और हमें करना है इसको कॉपी। ठीक है, पहले तो वेबहुक यूआरएल कॉपी कर लेते हैं। देन अब ये बोल रहा है Razorpay के डैशबोर्ड में जाके आप सेटिंग्स पे जाके वेबहुक्स पे जाइए। तो मैं चलता हूँ Razorpay पे, ये रहा Razorpay का डैशबोर्ड। ओके, ये रहा Razorpay का डैशबोर्ड। देन अब हमें चलना होगा सेटिंग्स की तरफ। ठीक है, मैं करता हूँ क्लिक सेटिंग्स पे। देन हमें क्लिक करना होगा वेबहुक्स पे। ओके, वेबहुक्स पे क्लिक किया। देन अब हमें क्लिक करना होगा ऐड न्यू वेबहुक्स पे। ओके, ऐड न्यू वेबहुक्स पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे डालनी है वेबहुक यूआरएल। कौन सी वेबहुक यूआरएल? जो हमें Pabbly Connect ने दी है। ओके, इसको हम कर लेते हैं कॉपी। देन जाके हम Razorpay में यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट। ओके, देन अब हम नीचे आ जाते हैं और वहाँ पे क्या इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि select invoice paid from active event section. Okay, so हम चलते हैं इधर, ये एक्टिव इवेंट सेक्शन है, यहाँ पे हमको चेक करना है कि इनवॉइस पेड का ऑप्शन कहाँ है। सो ये रहा, इसको हम कर लेते हैं सिलेक्ट। ओके, देन अब हम क्लिक कर देंगे क्रिएट वेबहुक पर। ओके, क्रिएट वेबहुक पर क्लिक करने के बाद हमारी वेबहुक सक्सेसफुली सेव्ड हो गई है। देन अब हमें चलना होगा वापस Pabbly Connect की तरफ। ठीक है, तो अभी यहाँ पे वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स कर रहा है, रिस्पॉन्स का वेट कर रहा है वेबहुक यूआरएल। ओके, देन अभी हम दोबारा चलते हैं हमारे Razorpay की तरफ और वहाँ पे कुछ रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं। ठीक है, देन अब हम चल देते हैं हमारे इनवॉइसेस पे। ओके, इनवॉइसेस पे क्लिक किया। देन अभी मैं यहाँ पे एक, एक न्यू इनवॉइस क्रिएट कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे क्लिक करके हम एक इनवॉइस क्रिएट कर देते हैं। इनवॉइस का नाम दे देते हैं हम invoice one, invoice number sorry 142। Okay, then यहाँ पे हम डाल देते हैं अपना डिस्क्रिप्शन समरी, जो भी हमें डालना है मैं डाल देता हूँ अपना Razorpay to Gmail. Okay, then नीचे आ जाते हैं हम बिलिंग टू अपना एड्रेस वगैरह। यहाँ पे हम Customer सेलेक्ट कर लेते हैं। मैं क्रिएट न्यू Customer कर देता हूँ। ठीक है, सो न्यू Customer क्रिएट कर देते हैं। Customer का नाम है Gary Munro, Gary Monroe. Okay, और एम कैपिटल कर देता हूँ। और ईमेल है इनका Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com. Okay, then contact number डाल देते हैं ओके, कॉन्टैक्ट नंबर डाल दिया। Then अब हम क्लिक कर देते हैं क्रिएट Customer पे। Okay, so customer saved successfully, create हमारा जो Customer है वो सक्सेसफुली सेव्ड हो गया है। Then अब हम एक्सपायरी डेट जो है डाल देते हैं। मैं कर देता हूँ अगस्त, तीन अगस्त जो है इनकी एक्सपायरी डेट रहेगी। इशू डेट है इनका थर्टीन जुलाई, ठीक है। Then अब हम नीचे आ जाते हैं, आइटम सेलेक्ट कर लेते हैं। Then item हम रोलेक्स वॉच सेलेक्ट कर लेते हैं जो कि एट्टी थाउजेंड रुपीज़ की है, ठीक है। क्वांटिटी वन है, एट्टी थाउजेंड रुपीज़ की है। यहाँ पे आप Customer को कुछ नोट निकला चाहते हैं तो वो लिख सकते हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं इसको स्किप कर रहा हूँ क्योंकि मुझे वो लिखना नहीं है, ठीक है। Then अभी हम क्लिक करते हैं final finalise and issues, okay, issue पे। Then issue invoice पे क्लिक कर देंगे। सो, यहाँ पे इनवॉइस हमारा सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है, ये रहा, ठीक है। One forty two invoice number, Gary Munro और ये सब रहा। हम इनकी इसकी परमानेंट लिंक को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। Then हम यहाँ पे आके वेब हमारे ब्राउज़र में यहाँ पे ये जो यू आर एल है इसको क्लिक करके हम यहाँ से अपना जो है बिल पे कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये सामने आ गया है बिल, हमें जो पे करना है, प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे। ओके, then हम यहाँ पे पेमेंट करेंगे कार्ड के द्वारा। ओके, कार्ड पे क्लिक किया। Then skip saved cards वाली हम वो करेंगे। कार्ड नंबर हमें डालना है तो अभी हम टेस्ट कार्ड यूज़ कर रहे हैं, सो यहाँ से मैं टेस्ट कार्ड को कॉपी कर लूँगा। ओके, then हम यहाँ पे जाएंगे कार्ड पे, यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे, एक्सपायरी डेट डाल देंगे। ओके, कार्ड होल्डर नेम है गैरी। ओके, और सीवीवी भी हम डाल देते हैं। ओके, पे कर देते हैं। ओके, अब हम यहाँ पे स्किप सेविंग कार्ड डाल देते हैं। ओके, क्लिक कर देते हैं। Then अब हम सक्सेस पे क्लिक करेंगे। ओके, सक्सेस पे क्लिक किया तो ये हमारा जो है ऑर्डर जो है पेड हो गया है, ठीक है। अभी क्या होना चाहिए, अभी वहाँ पे Pabbly Connect के पास रिस्पांस पहुँच जाना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं रिस्पांस आ गया है, रिस्पांस रिसीव्ड कर लिया है Pabbly Connect ने, ठीक है। ये ऑर्डर रहा, ये एट्टी थाउजेंड। अब आप जैसा कि आप देख रहे हैं वहाँ पे एट्टी थाउजेंड था, लेकिन यहाँ पे एट्टी लाख रुपीज़ बता रहा है। ओके, सो ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जेसन फॉर्मेट में डेसिमल वैल्यूज़ जो हैं वो सपोर्ट नहीं करती हैं, that's why ऐसा हो रहा है। तो इसको हम अभी करेंगे ट्रिम, बट इससे पहले हम एक एक्शन स्टेप और जोड़ेंगे, जिसके अंदर हम जो है हमारा ऑर्डर आईडी जो है उसको हम सिलेक्ट करेंगे एक बार, और हम Razorpay को जो है क्लिक करेंगे और सिलेक्ट करेंगे Razorpay को। एक्शन इवेंट में हम सिलेक्ट करेंगे हमारा गेट ऑर्डर बाय आईडी, वो sorry get invoice by ID, ठीक है। इसको हम सिलेक्ट करेंगे गेट इनवॉइस बाय आईडी को, फिर हम क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। ओके, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद हमें क्लिक करना होगा ऐड न्यू कनेक्शन पे। Then add new connection पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये हमसे मांग रहा है की आईडी और की सीक्रेट। ओके, सो ये हमें कहाँ मिलेगा, ये यहाँ पे दिए हुए हैं इंस्ट्रक्शंस, आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं। Then मुझे वैसे ही पता है तो मैं आपको लेके चलता हूँ अपना Pabbly का, ओ सॉरी Razorpay के डैशबोर्ड पे। Then अब हम क्लिक करेंगे सेटिंग्स पे। ओके, सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद हम क्लिक करेंगे एपीआई कीज़ पर।
ओके, एपीआई की इस पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ जनरेट टेस्ट की पर क्लिक करेंगे। देन हम यहाँ पे डीएक्टिवेट करेंगे हमारी ओल्ड की को इमीडिएटली। ओके, ओके पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे अभी न्यू की जनरेटेड हो गई है। देन हम इसे कॉपी कर लेंगे। ओके, कॉपी करके हम वापस यहाँ आएंगे, की आईडी में यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ओके, देन दोबारा से हम जाएंगे, सॉरी, यहाँ से की सीक्रेट को कॉपी करेंगे और इसको यहाँ आके हम यहाँ फील्ड में पेस्ट कर देंगे। देन अब हम क्लिक कर देंगे सेव पर। ओके, सेव पर क्लिक करने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं हो गया सक्सेसफुली। अब हम इनवॉइस आईडी जो है यहाँ पे हमारी मैप कर देंगे। कहाँ से मैप करेंगे, ये जो हमें Razorpay की इनवॉइस पेड यूआरएल से जो हमें डाटा प्राप्त हुआ है वहाँ से हम करेंगे। ओके, ये वही डाटा है जो हमें Pabbly Connect को मिला है, ये वाला, ये वही डाटा है सेम टू सेम जो Pabbly Connect को मिला है Razorpay के द्वारा। ओके, सो हम आ जाते हैं नीचे। यहाँ पे हम क्या, हाँ, क्या मैप करना है हमें, इनवॉइस आईडी। तो हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं इनवॉइस आईडी। ओके, ये रही, इसको हमने मैप कर दिया। देन अब हम क्लिक कर देंगे save and send test request पर। ओके, सो ये हो गया है सक्सेसफुली। अब देन इस पर हम सेव पर क्लिक करके अब हमें क्या करना है, अब हमें हमारा जो अमाउंट जो आ रहा था 80 लाख रुपीस का, जो कि एक्चुअल में 80,000 रुपीज़ है, 80 लाख रुपीज़ का जो अमाउंट आ रहा था जो एक्चुअल में 80,000 रुपीज़ का है, तो इसको हमें क्या करना है, ट्रिम करना है अमाउंट को। तो इसके लिए हमें एक एक्शन स्टेप और बढ़ानी होगी। एक्शन स्टेप हम यहाँ पे बढ़ाएंगे और यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे एपीआई को। ओके, ये रहा एपीआई, इसको हमने सेलेक्ट किया, ठीक है। देन हम यहाँ पे एंड पॉइंट यूआरएल डालेंगे। Okay, so end point URL कहाँ से आएगी, ये हमारी कंपनी ने पहले से ही बना के रखी हुई है, जो कि मैंने कॉपी करके रखी है अपने नोटपैड में। ओके, सो मैं यहाँ से इसको यहाँ कॉपी कर लूँगा और डोंट वरी, ये यूआरएल मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, जिससे कि आप भी यूज़ कर सकें। तो मैं यहाँ पे इसको ला के पेस्ट कर देता हूँ। देन मैं एक छोटी सी सेटिंग और करता हूँ, सेट पैरामीटर सेट पैरामीटर्स पे मैं क्लिक करता हूँ। ओके, देन यहाँ पे मैं अमाउंट डाल देता हूँ, क्योंकि हमें अमाउंट ही ट्रिम करना है और कुछ ट्रिम नहीं करना। वैल्यू जो है यहाँ पे हम मैप कर देते हैं, वैल्यू मैप कर देते हैं हम इनवॉइस पेड से जो हमें डाटा प्राप्त हुआ है वो वाली, ये रही हमारी वैल्यू। ये वही डाटा है जो हमें मिला है Pabbly Connect को Razorpay से, ठीक है, वही सब डाटा है। ये देखिए अभी आएगा, ये रहा, ठीक है, अमाउंट, यही हमको मैप करना है इधर, ये यहीं पे शो हो रहा है, तो हमने ये अमाउंट मैप कर दिया। ओके, देन अब हम क्लिक कर देंगे save and send test request पर। ओके, सो हमारा जो अमाउंट स्टेटस है वो सक्सेस हो गया और हमारा अमाउंट 80,000 हो गया है, जो कि 80 लाख रुपीस बता रहा था, अभी 80,000 हो गया है, ठीक है, सक्सेसफुली। देन अब हम इसको सेव पे क्लिक कर देंगे। अब अब आ जाते हैं, अब हम आ जाते हैं हमारे एक्शन स्टेप पे। मेन स्टेप जो है, हम क्या चाहते हैं कि हमारा Gmail से ईमेल सेंड हो customer को कि उनका जो है इनवॉइस पेड हो गया है डिटेल्स के साथ, ठीक है। देन अब हम क्लिक करेंगे Gmail के ऊपर जो नीचे कनेक्ट का बटन है उस पर क्लिक किया। ओके, देन अब हम क्लिक करेंगे ऐड न्यू कनेक्शन पे। ओके, ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करने के बाद हम क्लिक करेंगे कनेक्ट विथ Gmail पर।
Okay, connect with Gmail पर क्लिक करने के बाद हम क्लिक करेंगे वो वाले अकाउंट पे। मेरे काफ़ी सारे Gmail अकाउंट हैं, मैं क्लिक करूंगा उस अकाउंट पे जिस अकाउंट से मैं चाहता हूं कि ईमेल सेंड हो। Okay, sender account. Okay, so मैंने ये वाला सिलेक्ट कर लिया, चौधरी हैदर अली खान वाला, ठीक है। मैं अलाउ करूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe, आपको कुछ सोचने समझने की ज़रूरत नहीं है। अलाउ पे क्लिक करिए डायरेक्ट। ओके, डायरेक्ट हमने अलाउ पे क्लिक किया, देन सक्सेसफुली ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया है हमारा, ठीक है। अब रेसिपिएंट नेम हमें मैपिंग करनी है, हमें मैप करना है वो डाटा जो हमें Pabbly Connect को मिला है Razorpay के द्वारा। ये वाला डाटा जो है यही सब हमें नीचे की फील्ड्स में जो है अब मैप करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो हम आ जाते हैं नीचे। ओके, ये रहा रेसिपिएंट नेम। तो रेसिपिएंट नेम हमें कहाँ से मिलेगा? इनवॉइस पेज से जो हमें मिला है डाटा उससे। तो हम यहाँ पे डालेंगे रेसिपिएंट, ओ सॉरी, यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं, एक सेकंड देख लेते हैं रेसिपिएंट नेम। ये रहा गैरी, ठीक है, गैरी, और रेसिपिएंट नेम हमारा गैरी था। रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस था हमारा, वो भी हमें इसके अंदर ही मिल जाएगा। मैप कर रहे हैं हम सिर्फ डाटा, ठीक है। ये रहा recipient email address. Okay, then नीचे सेंडर नेम जो है, कंपनी का नेम डालूंगा मैं अपनी, Pabbly, Pabbly की तरफ से जा रहा है sender name. Sender email address जो है वो मैं डाल देता हूँ terrific Haider seven eight six at the rate Gmail dot com. Okay, ठीक है, सेंडर ईमेल भी डाल दिया। अब इसको मैं स्किप कर देता हूँ, आपको भरना हो तो आप भर सकते हैं। सो ईमेल सब्जेक्ट में हम क्या फिल करेंगे, ईमेल सब्जेक्ट में हम डालेंगे सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट क्या है हमारा, ये है कि Razorpay Invoice पेड, ठीक है, Razorpay Invoice पेड है, तो हम यहाँ पे सर्च कर, टाइप करेंगे मैनुअली Razorpay Invoice पेड। इसी का मतलब आपने इनवॉइस पेड कर दिया है तो उसका ईमेल जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम रिसिप्ट नंबर भी मैप कर देते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम कोलन लगाते हैं एक पहले, देन हम यहाँ पे मैप कर देते हैं यहाँ से रिसिप्ट नंबर हमारा कहाँ है, ये रहा, ठीक है, इनवॉइस नंबर 142, ठीक है। इससे क्या होगा कि customer को आसानी हो जाएगी कि ये वाला, जैसे उसने कई सारे ऑर्डर्स किए होंगे तो उसको समझ में आ जाएगा कि हाँ 142 नंबर वाला जो मेरा इनवॉइस पेड हुआ है उसका ये कंफर्मेशन ईमेल आया है, ठीक है। देन अब हम नीचे आ जाते हैं ईमेल कंटेंट पे। तो ईमेल कंटेंट पे हम मैनुअली टाइप करेंगे पहले तो हेलो, ओके हेलो, देन हम एंटर करेंगे, नीचे आ जाएंगे स्पेस देके। अब हम लिखेंगे इनवॉइस, इनवॉइस पेड, देन हम फिर कॉलन लगाएंगे, उसके बाद फिर हम नीचे आ जाएंगे, देन हम लिखेंगे रिसिप्ट नंबर, कोलन लगाएंगे फिर से, सॉरी रिसिप्ट नंबर। फिर उसके बाद हम टाइप करेंगे मैनुअली, मैनुअली नहीं टाइप करेंगे, अब यहाँ पे हम मैप कर देंगे। रिसिप्ट नंबर जो है हमारा, इनवॉइस नंबर जो है उसको हम मैप कर देंगे, जो अभी हमने ऊपर किया मैप, ठीक है। इनवॉइस नंबर हमारा नीचे था, ये रहा हमारा इनवॉइस नंबर 142, ठीक है। रिसिप्ट नंबर हो गया। अब Customer आईडी भी हमको मैप करना होगी, तो हम यहाँ पे पहले लिख देते हैं Customer आईडी, कैपिटल रख लेते हैं Customer आईडी कोलन, और यहाँ पे हम इसको मैप कर देते हैं, ठीक है। Customer आईडी क्या है सर्च कर लेते हैं ढूंढने की जगह, तो ये रही Customer आईडी, इसको भी मैंने मैप कर दिया। ओके, then अब हमें प्रोडक्ट का भी बताना होगा। ओके, प्रोडक्ट क्या लिया था Customer ने, किसका आ, उसने पेमेंट जो है किया है, तो यहाँ पे हम डाल देते हैं मैनुअली प्रोडक्ट कोलन, और यहाँ पे प्रोडक्ट भी हम मैप कर देते हैं। ये वाले सेकंड वाला जो ऑप्शन है ना, उसमें से हमें जो है प्रोडक्ट मैप करना है। फर्स्ट वाले इनवॉइस पेड के अंदर प्रोडक्ट का नहीं आएगा, ये सेकंड वाले में आएगा। जो हमने ये सेकंड वाला जो एक्शन इवेंट बढ़ाया था, ये वाला ये वाला जो एक्शन इवेंट बढ़ाया था हमने, इसके अंदर आएगा वो ऑप्शन, ठीक है। तो हम आते हैं नीचे, ठीक है, इसमें से देखते हैं। Then हमारा प्रोडक्ट जो है सर्च कर लेते हैं हम, product sorry item item okay Rolex watch, ये रहा, ठीक है। इसको हमने मैप कर दिया रोलेक्स वॉच का। ओके, नाउ अब हम एक बार और एंटर करके अमाउंट भी मैप करेंगे, अमाउंट कोलन अमाउंट मैप कर देंगे हम। कौन सा वाला सिलेक्ट करना है हमें, जो हमने ट्रिम किया था एपीआई के द्वारा, ठीक है। एपीआई के द्वारा जो हमने अमाउंट ट्रिम किया था, पहले तो हमारा 80 लाख रुपीज़ आ रहा था वो जो ऊपर था, ठीक है। अभी फिर हमने ट्रिम करा था अमाउंट, ये वाला जो ट्रिम करके हमारा अमाउंट आया था एट्टी थाउजेंड रुपीज़, हमें वो वाला मैप करना है एक्चुअल जो है, ठीक है। तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे ये अमाउंट, ओके, ये भी हमने मैप कर दिया, ठीक है। Then अब हमें क्या करना है, अब हमें क्लिक करना है save and send test request पर, ओके, ठीक है। Save and send test request पर क्लिक करने के बाद जो हुआ है वहाँ पे ईमेल सेंड हो गया है, यहाँ पे सक्सेसफुली जो है रिस्पांस रिसीव्ड हो गया है। तो अब अभी हमको चेक करना है चल के कि वहाँ पे अपना किसको ईमेल सेंड हुआ है कि नहीं। हमने क्या डाला था, हाँ, गैरी मोनरो को, ठीक है, गैरी मोनरो को ईमेल सेंड हुआ है कि नहीं टेरिफिक हैदर की आईडी से, ठीक है। तो हम चल के वहाँ पे ये रहा गैरी मोनरो वाला अकाउंट जो है वो खोल लेते हैं और देखते हैं वहाँ पे ईमेल हमें मिला है कि नहीं। सो गैरी मोनरो ये रहा, Gmail पे क्लिक कर देते हैं डायरेक्ट। ओके, सो ये यहाँ पे आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे सामने आ गया है, ठीक है। ईमेल पहुंच गया है, Razorpay invoice paid, invoice number 142, hello invoice paid, receipt number, invoice number 142, customer ID ये रही, प्रोडक्ट है अपना रोलेक्स वॉच और अमाउंट है 80,000। तो हमने क्या किया, हमने सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया है Pabbly Connect को Gmail, ओ सॉरी हमारे Razorpay को Gmail से, ठीक है। अब जब भी इनवॉइस कोई पेड करेगा तो ऑटोमेटिकली जो है ईमेल चला जाएगा customer के पास, ठीक है। तो एक बार हम अपने वर्क फ्लो को चेक कर लेते हैं दोबारा से कि वो प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है कि नहीं, दूसरा ईमेल, दूसरा आईडी, दूसरा customer क्रिएट करके, ठीक है। तो हम चलते हैं कुछ दूसरा प्रोडक्ट का जो है इनवॉइस पेड करने। तो हम क्लिक करते हैं फिर से डैशबोर्ड की तरफ। ओके, एक बार ओके इसको कर देते हैं, ठीक है। Then अब हम आ जाते हैं इनवॉइसेस पे। ओके, इनवॉइसेस पे क्लिक करके एक न्यू इनवॉइस क्रिएट करते हैं हम, ठीक है। तो इसका हम नाम दे देते हैं invoice, invoice number 145, sorry 3 कर देते हैं, 142 था पहले वाला, तो ये 143 कर देते हैं हम, एंड इसका कैपिटल कर देते हैं, ठीक है। अब हम नीचे आ जाते हैं, इसको भी सेम नाम दे देते हैं Razorpay to Gmail. Okay, then अब हम नीचे आ जाते हैं, customer को सेलेक्ट कर लेते हैं, customer भी हम न्यू क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। तो अभी customer का नाम होगा आशी राय, सॉरी आशी राय, ओके, और ईमेल एड्रेस रहेगा Ashi Rai eight two four at the rate Gmail dot com. Okay, contact number हम फिल कर देते हैं। ओके, then अब हम क्लिक करते हैं क्रिएट customer पर। ओके, तो customer सेव सक्सेसफुली हो गया है। Then अब हम आ जाते हैं एक्सपायरी डेट पे, फिर से एक्सपायरी डेट हम इसकी कर देते हैं सेवेंथ अगस्त। ओके, then हम यहाँ पे आइटम सेलेक्ट कर लेते हैं। अभी हमने रोलेक्स वॉच खरीदी थी, अब हम कैमरा खरीद लेते हैं, ठीक है। कैमरे की कीमत है thirty thousand rupees. Okay, quantity एक ही है। Then अभी यहाँ पे आप customer नोट्स वगैरह जो मैं पहले बता चुका हूँ आपको, यहाँ पे अगर आपको भरना हो तो भरिए, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Then अब हम वापस चलते हैं ऊपर और अब हम क्लिक कर देते हैं फाइनलाइज एंड इशू पर। ओके, then अब हम इशू इनवॉइस पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। इनवॉइस क्रिएटेड सक्सेसफुली, तो इनवॉइस जो है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है, ठीक है, ये वाला। तो अब हम इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है। कॉपी करके हम एक नए टैब में जो है अब अपना आ, ये वाला विंडो खोल लेते हैं, ठीक है। Then अब हम यहाँ से पेमेंट प्रोसीड टू पे पे क्लिक करते हैं, पेमेंट कर देते हैं, ठीक है। कार्ड के द्वारा करेंगे। ओके, कार्ड नंबर में हम फिर से वही टेस्ट कार्ड नंबर डालेंगे। ओके, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, इसको मैं इधर कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक्सपायरी डेट डाल देंगे और कार्ड होल्डर नेम है आशी। ओके, then यहाँ पे सी वी वी भी हम डाल देते हैं। Then अब हम क्लिक करेंगे पे थर्टी थाउजेंड रुपीज़ पर। ओके, then skip करेंगे इसको। ओके, सक्सेस पे क्लिक करेंगे।
ठीक है, तो ये जो है सक्सेसफुली पेमेंट हो गया है, ये पेड हो गया है। अब हम चल के चेक करते हैं ईमेल पे, आशी राय के ईमेल पे, ये वाला जो ईमेल है इनके पास हम चल के चेक करते हैं कि इनके पास जो है कंफर्मेशन ईमेल आया है कि नहीं, इनवॉइस की डिटेल्स पहुंची हैं कि नहीं। तो मैं क्लिक करता हूँ आशी राय वाले अकाउंट को, ठीक है, आशी राय वाला अकाउंट खोला, Gmail पे क्लिक किया, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आ गया है, ठीक है, Pabbly के नाम से। Okay, so Razorpay invoice paid, invoice number 143, hello invoice paid, है ना, recipient number, invoice number 143, customer ID, product है अपना कैमरा और अमाउंट थर्टी थाउजेंड रुपीज़। तो हमने सक्सेसफुली जो है हमारा इंटीग्रेट कर दिया है किसको, Razorpay को अपना Gmail से, और हमारा जो वर्कफ्लो है, Automation है, वो प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। हमने सबसे पहले इंटीग्रेट किया अपने Razorpay को Pabbly Connect से, then हमने इंटीग्रेट किया Pabbly Connect को Gmail से, फिर Pabbly Connect ने Razorpay को Gmail, Gmail से इंटीग्रेट करवा दिया। इस तरह से हमारा Automation पूरा बन गया। ना ही सिर्फ इन दोनों एप्लीकेशंस को, आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को भी इंटीग्रेट कर सकते हैं with the help of Pabbly Connect. और एक बार फिर से बता दूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये सेम वर्कफ्लो का लिंक मिलेगा, जिस पे क्लिक करके आप यही वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं एकदम फ्री में। इस वर्कफ्लो से रिलेटेड आपको अगर कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी परेशानी आती है Automation में, तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर। और अगर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं, क्वेरीज होती हैं, तो आप हमसे आस्क कर सकते हैं, पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर, ठीक है। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।